हेलो डिये सुडेंट्स कैसे आप सभी आई होप बहुत अच्छे होंगे इस स्टुडियो में हम मैथ्स का चैप्ट नमर 15 से उधारन एक और दो को सॉल करेंगे तो देखिए उधारन एक मिम से क्या कहा गया है एक सिक्के को 1000 बार उचालने पर निम लिखित बारम बारताएं प्राप्त होती हैं चित 455 बार परते घटना की प्रायक्ता अभईकलित कीजिए तो देखिए इसका सुलोशन कैसे करेंगे हम हमसे question में कहा गया है कि एक सिक्के को 1000 बार उचाला गया ठीक है तो जिसमें से 455 बार ऐसा हुआ कि चित आया चित को हम English में head कहते हैं ठीक है और 545 बार ऐसा हुआ कि put आया यानि कि इसको English में tail कहते हैं तो हमें इन दोनों घटना की यानि इन दोनों events की प्रायक्टा बतानी है probability तो देखिए यह हम कैसे बताएंगे सबसे पहरे ध्यान दिजीजीchien कि जो हमारा प्रायक्टा का सुत्र होता है उसको लिख लेते हैं यहाँ पर P यानि की probability और ये E यानि की event यानि की probability of event यानि घटना की प्राइकता तो इसका सूत्र होता है हमारा उपर हम लिखते हैं अनुकूल परिनामों की संख्या और बटे में हम लिखते हैं कूल परिनामों की संख्या वैसे तो आपकी बुक में थोड़ा बड़ा सा इसक तो यहां पर अनुकूल परणामों की संख्या बटे में कुल परणामों की संख्या यह क्या है यह मैं आपको अभी समझाता हूं तो देखिए सबसे पहले हम क्या गरते हैं अनुकूल परणामों की संख्या का मतलब है कि जो आप से कोशन में पूछा गया है यानि जिसकी आप को प्राइक्ता निकालनी है तो उसे आपको अनुकूल परणामों की संख्या की जगर पर लिखना है तो यह हमारा 405 वर आया है तो यह हो जाएगा हमारा अनुकूल परणाम तो इसे हम उपर लिखेंगे और परणाम क्या होगा की है कि हमें पता है कि सिक्के को 1000 बार उच्छाला गया तो यही हमारा कुल परिणाम हो जाएगा ठीक है तो सबसे पहले अगर हमें जो चित है इसकी प्राइक्ता बतानी है तो लिखेंगे चित की प्राइक्ता हमारा हो जाएगा यह हो जाएगा P यानि की probability of event यानि की घटना की प्राइक्ता घटना हमारा चित घट रहा है ठीक है तो इसी लिए सबसे पहले अनुकूल परिणामों की संख्या है तो यह हमारा अनुकूल परिणाम 455 है तो इसे हम उपर लिखेंगे और बटे में लिखेंगे कुल परिणाम तो यह 1000 है तो यह हो जाएगा 1000 अब यह हमारा कट रहा है तो इसको हम आगे काटेंगे ठीक है यह हमारा पाँच के पहाड़े से कट रहे हैं दोनों यह हो जाएगा पाँच के पहाड़े से 5945 पाच एकम 5 और यह हमारा पाँच के पहाड़े से 200 बार में ठीक है तो आप चाहे तो यहीं पर अपना आंसर छोड़ सकते हैं fraction में या फिर आप चाहे तो इसको आगे point में भी लिख सकते हैं answer जब आप इसमें भाग करेंगे तो आपका answer आएगा 0.455 तो आप चाहे तो यहीं पर अपना answer छोड़ दीजिए या फिर आगे इस पर्ट है उसकी प्राइकता क्या होगी तो लिखेंगे पर्ट की प्राइकता यानि की probability of event तो इसमें हमारा देखिए सबसे पहले अनुकुल परणामों की संख्या है आपको यी बात हमेशा ध्यान रखना है कि जो हमारा प्राइकता चैप्टर है इसमें सिर्फ यही एक formula काम अता है ठीक है इसी को आपको याद रखना है अनुकुल परणामों की संख्या बटे में कुल परणामों की संख्या तो इसी से आपका सारे question solve होंगे तो देखिए पट हमारा कितनी बार है 545 बार तो यह क्या हो जाएगा अनुकुल परणाम क्योंकि इस बार हम जो हमारी प् परणाम बन जाएगा तो इसे हम पहले लिखेंगे 545 बटे में क्या है कुल परणाम हमारा सेम रहता है देखिए 1000 है तो इसी को लिखेंगे 1000 ठीक है अब इसके बाद यह भी हमारा कट जाएगा यहां पर तो अब देखिए इन दोनों में हम यह हमारे पांच के पाड़े से क ौइंड में change करेंगे, तो यह ऐगा 0.545, ठीक है, तो यह हमारे दोनो प्रायकता हैं, यह हमारा है चित की प्रायकता, यानि कि head की, और यह cat की अब दीखिए, मैं आपको एक important चीज समझाता हूं, जो हमारा प्रायकता होता है, वो हमेशा 0 से लेकर 1 तक होता है, ठीक है यानि कि प्राइक्ता नहीं तो कभी 0 से कम यानि कि नहीं तो कभी माइनस में होता है और नहीं 1 से ज्यादा होता है ठीक है ये बात आपको हमेशा ध्यान रखना है कि हमेशा हमारा प्राइक्ता 0 से लेकर 1 तक ही होता है अब देखिए यहाँ पर जितनी भी हमारे हमने ये प्राइक्ता बताया है ये दोनों अगर हम इनको जोड़ेंगे तो हमेशा हमारा एक आता है ठीक है यानि कि हम ये कह सकते हैं कि घटना घटने की प्राइक्ता और घटना न घटने की प्राइक्ता उन सभी का योग हमेशा एक बनता है यहां पर देखिए दो घटना घट र दोनों को जोडते हैं तो यह हमारा 1 बन जाता है ठीक है 1.000 का मतलब है एक तो यह बात हम इसे आपको ध्यान रखना है कि जितने भी हमारी प्राइक्टा है यहाँ पर देखिए दो यहाँ पर हमारे प्राइक्टा बताये हैं हमने तो यहाँ पर यह दोनों हमारे हो जाएंगे घटना की प्राइकता तो इसलिए इनको जोड़ने पर एक आ जाएगा ठीक है अगर एक नहीं आ रहा है तो कहीं पर कुछ मिस्टेक है तो इस तरह से हमारा जो उधारण एक है उसका solution complete हो गया अब चलिए उधारण दो को solve करते है तो देखिए उधारण 2 में हमसे क्या कहा गया है दो सिक्को को 17 500 बार उचालने पर हमें यह प्राप्त होता है दो चित 105 बार एक चित 275 बार कोई भी चित नहीं 120 बार इनमें से प्रतिय घटना की घटने की प्राइकता ग्यात कीजिए तो देखिए डिये सुरेंट्स इसका solution कैसे करेंगे हम इस कोशन में हमसे कहा गया है कि दो सिक्के है ठीके उन दोनाओ सिक्कों को ऐक सांथ उच्छाला जाता है 500 बार तो 105 बार ऐसलोई कि दोनों ही सिक्कों में 202 चित नहीं हैं यानि कि वह चित आया और इसके अलावा 275 बार ऐसलोई कि एक चित आया यानि कि एक ही सिक्के में चित आया और 120 बार ऐसा हुआ कि किसी भी सिक्के में चित नहीं आया यानि कि कोई भी सिक्के में चित नहीं का मतलब है कि एक भी सिक्के में चित नहीं आया दोनों में टेल आया यानि कि पट आया ठीक है तो यह हमारा इसका मतलब है अब देखिए हमसे पूछा है परते घटना की प्राइक्ता तो यह हम कैसे बताएंगे यहां से हमारा सुलूशन स्टार्ट है तो सबसे पहले हम जो हमारे प्राइक्ता का सुत्र है फॉर्मूला उसको लिख लेते हैं प्रोबैबिलिटी ओफ इवेंट बराबर क्या होता है हमारा फॉर्मूला यह होता है अनुकूल परणामों की संख्या बटे में क्या होता है कुल परणामों की संख्या तो देखिए सबसे पहले हम जो दो चित है घटना इसकी प्राइक्ता बताते हैं तो यहां पर लिख लेत इसमें हमारा जो है सबसे पहले अनुकुल परणामों की संख्या है तो हम दो चित की प्राइकता बता रहे हैं तो अनुकुल परणाम हमारा क्या हो जाएगा यह हो जाएगा 105 ठीक है क्योंकि दो चित जो है वह 105 बार आ रहे हैं तो इसलिए अनुकुल परणाम हमारा 105 हो जाए तो यहाँ पर लिख देंगे 500, अब देखिए, यह दोनों हमारे जो हैं, कट रहे हैं 5 के पाड़े से, यह 21 बार में, और यह हमारा 5 के पाड़े से 100 बार में, ठीक है, यह हो गया हमारा 100, तो इस तरह से 21 बटे 100, यह हमारा प्राइकता है 2 चित की, ठीक है, आप चाहें तो इस में, एक चित की प्राइकता बताएंगे, तो यहाँ पर लिख लेते हैं, एक चित, तो इस बार हमारा क्या होगा, कि जो अनुकूल परिणाम होगा, वो 275 हो जाएगा, तो इसलिए इसको लिखेंगे सबसे पहले, यानि उपर 275, और बटे में कूल परिणाम, तो कूल परि 25, और 525, यानि कि 55 बार में ये कट जाएगा, और ये हमारा 100 बार में, तो 55 बटे 100, ये आगे भी कट रहे हमारा, देखिए, ये हो जाएगा, पांच के पाड़े से 11 बार में, यानि 11 पंजे 55, ये 20 पंजे 100, तो 11 बटे 20 आ जाएगा, ठीक है, तो ये हमारा 11 बटे 20, जो ए लिखेंगे कोई भी चित नहीं तो देखिए इसकी प्राइक तक क्या हो जाएगे हमारी यहां पर लिख लेते हैं जो कोई भी चित नहीं है यानि कि दोनों सिक्कों में से किसी में भी चित नहीं आया तो ऐसा 120 बार हुआ इसी लिए इसमें हमारा अनुकुल परिणाम 120 हो जाएगा तो यहाँ पर हम लिखेंगे 120 बटे में कुल परिणाम तो वही रहेगा यानि कि 500 अब ये दोनों हमारे कटेंगे ये देखे 0 से 0 कट जाएगा 12 बटे 50 बचा तो ये दोनों हमारे 2 के पाड़े से कट जाएगे ये हमारा 2 चिक बार और ये 2 के पाड़े से 25 बार में तो 6 बटे 25 यही हमारा कोई भी चित नहीं इसकी प्राइकता है ठीक है तो ये हमारे 3 यहाँ पर आंसर है यानि अब देखे इसमें हमारा क्या है कि अगर आप इन 3 को जोड़ेंगे 21 बटे 100 11 बटे 20 और 6 बटे 25 तो इन 3 को जोड़ने पर आपका आंसर एक बनेगा ठीक है आप चेक भी कर सकते हैं तो इस तरह से हमारा जो उधारन 1 और 2 का सोलूशन है ये कम्प्लीट हो गया I hope आपको अच्छे समझ में आ गया है अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर देना अपनी दोश्तों के साथ भी शियर कर देना और अगर आप चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में जो बेल आइकन आता है उस पर और नोटिफिकेशन पर क्लिक कर लेना ताकि नेक्स वीडियो जैसे अप्लोड की जाए उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए मिलता है फिर नेक्स कोशन के लिए नेक्स वीडियो में धन्यवाद